अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज हम बनाने वाले हैं fish curry. तो ये बनाते वक्त आपको बिल्कुल भी कोई भी दिक्कत ना आए, इसलिए मैं इसे ऐसे तरीके से बताया है इजी करके कि इसे आप पहले ही बार में परफेक्ट बना सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो देखिए यहाँ पे मैंने आधा किलो कटला fish लिए है, आप यहाँ पे कोई भी fish ले सकते हैं। तो देखिए ये वाला जो हिस्सा होता है किसी को पसंद होता है तो किसी को नहीं, अगर आपको पसंद है तो आप रख दीजिए, नहीं तो फिर आप सिर्फ ये वाले हिस्सों से करी बना सकते हैं। तो सबसे पहले इसे मैंने कट करके साफ़ करके अच्छे से धो कर लिया है। अब ना मैं उसमें नमक और हल्दी थोड़ी सी लगा कर रखूँगी मैरिनेट के लिए। बस थोड़ी सी हल्दी लेनी है हमें, आधे चम्मच से भी कम, क्योंकि हम बाद में भी हल्दी का और नमक का इस्तेमाल करने वाले हैं। और बस थोड़ा सा नमक, दो तीन पिंच उतना, और इसे अच्छे से मिक्स करके लेंगे ताकि हल्दी नमक fish को अच्छे से मैरिनेट हो जाए। और इसे बाकी की तैयारी होने तक हम ऐसे ही ढक कर रखेंगे। चलिए अब हम ग्रीन पेस्ट की तैयारी करते हैं, मतलब कि हरा मसाला। यहाँ पे मैंने एक मुट्ठ उतना हरा धनिया पत्ती ली है, एक बड़े साइज़ की प्याज, लहसुन की पंद्रह से बीस कलियाँ और दो इंच के करीब अदरक का टुकड़ा, बस थोड़ा सा नारियल सूखा वाला, आप चाहे तो कच्चा भी यूज़ कर सकते हैं, और एक बड़े साइज़ का टमाटर लिया है। अब इन सभी चीज़ों को मिक्सर में बारीक पीस कर लेना है, हमें फाइन पेस्ट बना कर लेनी है। नारियल यहाँ पे मैंने दो से तीन चम्मच यूज़ किए हैं। लो फ्लेम पे गैस ऑन करके मैं उसमें पतीला रख रही हूँ fish curry बनाने के लिए। पतीले में मैं डेढ़ चम्मच तेल डाल रही हूँ। तो देखिए तेल जैसे ही गर्म होता है, जो हमने अभी हरा पेस्ट बना कर लिया है ना, वो पेस्ट मैं डाल रही हूँ सभी, मतलब वो दो चम्मच बन चुके हैं। इस मसाले को लो फ्लेम पे ही हमें इतना भून कर लेना है, उसमें से ना साइड में से तेल निकलना चाहिए, उतना हमें भून कर लेंगे। उससे कम से कम दो से तीन मिनट लगेंगे। इसी तरह से मिक्स करते हुए हमें भून कर लेना है, स्किप नहीं करना है। तो देखिए इस तरह से साइड से तेल निकलना चाहिए। उसमें मैं अब थोड़ी सी हल्दी और स्वादानुसार एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर और एक छोटा सा चम्मच मैं गरम मसाला पाउडर यूज़ कर रही हूँ। आप चाहे तो fish curry masala, चिकन मसाला, गरम मसाला, कोई भी मसाला यूज़ कर सकते हो। अब इन सब चीज़ों को अच्छे से भून कर लेंगे हम फिर से एक से दो मिनट तक। जब आप इसे पहली बार बनाते हो तो नमक और मिर्च थोड़ी कम ही डालिएगा। जब हमें बाद में चेक करने के बाद ज़रूरत होगी तब हम वहाँ पे ज़्यादा यूज़ करेंगे। तो देखिए मसाला भून चुका है और इसे फिर से तेल निकल चुका है। तो अब मैंने जो आप मैरिनेट करके रखी हुई fish है ना, वो डाल रही हूँ। वो डालते ही ना बिना पानी का यूज़ करते हुए हमें इस fish को ऐसे ही एक मिनट के लिए भून कर लेना है। और एक मिनट बाद ना हम उस पर कुछ सेकंड के लिए, मतलब पंद्रह से बीस सेकंड के लिए सिर्फ ढक कर रखेंगे, पानी का इस्तेमाल नहीं करेंगे। तो देखिए पंद्रह से बीस मिनट बाद अब मैं उसे चेक कर रही हूँ।
ऐसा करने से ना fish का स्वाद दुगना तिगना हो जाएगा, क्योंकि सारे मसाले fish के अंदर चले जाएंगे तो हमारी fish पकने के बाद फीकी फीकी नहीं लगेगी। तो अब ना उसमें मैं थोड़ा सा कोकम डाल रही हूँ, एक चम्मच के करीब, या फिर आप नींबू का रस यूज़ कर रहे हैं तो आधा नींबू का रस यूज़ कीजिए, या फिर इमली का। तो यहाँ पे मैं दो कप पानी डाल रही हूँ। ये करी बनाते वक्त ना आपके घर के लोग कितने हैं उस पर डिपेंड करेगा कि इसमें पानी कितना यूज़ करना है, आपको कितना गाढ़ा चाहिए, कितना पतला चाहिए। मैं यहाँ पे दो कप यूज़ कर रही हूँ और ये मैंने fish curry चार लोगों के लिए बनाया है। तो अब इसे भी अच्छे से मिक्स करके लेंगे। अब यहाँ पे मैं थोड़ा सा नमक डाल रही हूँ, आधे चम्मच से कम मैंने नमक यहाँ पे यूज़ किया है, क्योंकि हमने पहले भी नमक यूज़ किया था दो तीन पिंच। अभी इसे अच्छे से मिक्स करके लेंगे और फिर से इसे ना सात से आठ मिनट तक fish गलने तक हमें इसे पका कर लेना है। चलिए तो अब इसे ढककर पकाते हैं लो फ्लेम पे। तो सात आठ मिनट बाद मैं चेक कर रही हूँ तो देखिए ये पक चुका है। अगर आपको पता नहीं कि fish गली है या नहीं, कैसे चेक करते हैं, तो आपको क्या करना है कि इसमें से fish निकालनी है और उसे प्रेस करके देखना है। वो ना पूरी दब जाएगी, नर्म हो जाएगी, तो समझ जाना है कि fish गल चुकी है। अब इसे ना गैस की फ्लेम बंद कर देते हैं क्योंकि ये पूरी तरह से पक चुका है और इसे गर्मा गर्म रोटी के साथ, चावल के साथ सर्व करते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो में कुछ भी सीखने को मिला होगा और आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। खाना बनाते रहिए और खाते रहिए। जज़ाकल्लाह खैरू।